Hello guys, welcome back to my channel learning tips. और आज हम जिस टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं वो है आपका सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक, जिसका नाम है Indian parliament system and democracy. So मेरी वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबको ये कहना चाहूँगा कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। सो फर्स्टली हम लोग ये जानते हैं कि democracy है क्या। अगर मैं आपको बताऊं तो democracy की जो शुरुआत हुई वो अब्राहम लिंकन से हुई। अब्राहम लिंकन जो है वो democracy के फाउंडर माने जाते हैं। क्यों? क्योंकि democracy के बारे में सबसे अच्छी और सबसे ईजी डेफिनेशन उन्होंने दी, और डेफिनेशन थी democracy is a government of the people, by the people और फॉर द पीपल। Democracy एक ऐसी गवर्नमेंट है जहाँ पे जनता की ही पावर होती है, जनता का ही राज होता है, सब कुछ जनता का ही होता है। इंडिया में क्या है? इंडिया में democracy तो है, लेकिन democracy के साथ साथ इंडिया में Federalism भी है। Federalism कहा जाता है पावर शेयरिंग को। पावर शेयरिंग यानी कि पावर को बांट देना। तो इंडिया में पावर जो बटी गई है वो दो ग्रुप में बांटी गई है, यूनियन गवर्नमेंट और state government. Union government that means national government and state government that means state की गवर्नमेंट यानी कि राज्य की गवर्नमेंट। अगर हम बात करें इंडिया में democracy और Federalism की, तो Federalism इसलिए आया इंडिया में ताकि democracy में भी कई सारी जगहों पर प्रॉब्लम्स आ जाती थी। जैसे अमेरिका में democracy है लेकिन प्रेसिडेंटशिप है वहाँ पर, लेकिन इंडिया में जो democracy है वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर की पावर होती है, और प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ स्टेट की पावर अलग है, नेशनल पावर अलग है, और उसके साथ साथ जुडिशरी की पावर अलग है। कई बार आपने सुना हो कि जब कभी भी नेशनल गवर्नमेंट के कोई फैसला पसंद नहीं आता तो हम सुप्रीम कोर्ट में केस कर देते हैं, कोर्ट में केस कर देते हैं, और सरकार को यानी कि नेशनल गवर्नमेंट को जो हाई कोर्ट है या सुप्रीम कोर्ट है फटकार लगाते हो। क्यों लगाती है? उसके पास इतनी पावर क्यों है? क्योंकि इंडिया में क्या है? Federalism है। Federalism क्या है? Power sharing. पावर शेयरिंग का मतलब जो हमारा देश है वो नेशनल और स्टेट दोनों गवर्नमेंट में डिवाइड हुआ हुआ है, उसी तरीके से पावर भी डिवाइड हुई हुई है। सो सबसे पहले हम बात करते हैं यूनियन गवर्नमेंट की। हमारे पता है कि 1950 में हमारा देश दोबारा से रिपब्लिक हुआ, यानी कि हमारे देश में Constitution लिखा गया, उस Constitution के अकॉर्डिंगली हमारे देश में लॉ बनते हैं, और लॉ जो पास होता है वो होता है पार्लियामेंट में, यानी कि पार्लियामेंट हाउस में, पार्लियामेंट्री सिस्टम है। तो हमारे देश में जो हेड होता है वो माना जाता है पीएम, ना कि प्रेसिडेंट। और जो नेशनल गवर्नमेंट में हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो होते हैं MP. MP मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, यानी हमारे सांसद।
सांसद जो होते हैं वो नेशनल गवर्नमेंट के सामने हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। जो भी हमारी परेशानी है हमारे एरिए की, हमारे सिटी की, वो सारी की सारी प्रॉब्लम वो क्या करते हैं, शेयर हमारी प्रॉब्लम को सरकार के सामने रखते हैं। अब पीएम कौन बनता है? पीएम जो बनता है वो बनता है Majority party से। Majority party का मतलब है हमारी जो हाउस है, जो लोअर हाउस है, लोअर हाउस में टोटल जो सीट्स हैं वो 543 हैं। तो 543 की हाफ कितनी हो गई, 272। तो 272 प्लस सीट जिसके पास होंगी वो मेजॉरिटी में होगा, और जिसके पास 272 से कम सीट होंगी वो किस में जाएगा, वो माइनॉरिटी में जाएगा। यानी कि मोस्टली जो 272 से जिसके पास सीट होती है वही नेशनल गवर्नमेंट बना पाते हैं। यानी कि जिसके पास 272 से ज़्यादा सांसद होंगे, यानी कि एमपीज होंगे, वही देश में अपनी सरकार बना पाएगा। अब ज़रूरी नहीं होता कि कई बार अलायंस भी बन जाते हैं, जैसे बीजेपी का अलायंस है वो है एनडीए और कांग्रेस का अलायंस है यूपीए, तो दोनों के अलग-अलग अलायंस है। तो अलायंस का मतलब होता है ग्रुप, कि अगर 272 बीजेपी के पास MP नहीं हो पाए या कांग्रेस के पास नहीं हो पाए तो उनकी जो समर्थक में पार्टी होती है, जो उनकी सपोर्टिव पार्टी होती है, वो मिला करके अगर टोटल 272 से ज़्यादा हो जाते हैं तो उनकी गवर्नमेंट बन जाती है। अभी करंट में जो गवर्नमेंट है, जो अलायंस है वो है एनडीए। एनडीए का अलायंस है, यानी कि बीजेपी और उसके समर्थन, समर्थन में जो दल हैं वो। तो जो पीएम होता है फिर वो अपने कैबिनेट मिनिस्टर्स चूज़ करता है, या फिर जिस पार्टी से सेलेक्ट, जिस पार्टी से पीएम बना है उस पार्टी के जो हेड होता है, जो अध्यक्ष होता है, वो चूज़ करता है कैबिनेट मिनिस्टर। आप जानते होंगे जैसे फाइनेंस मिनिस्टर हैं, हेल्थ मिनिस्टर हैं, और फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं, रेलवे मिनिस्टर्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर मिनिस्टर, तो अलग-अलग डिपार्टमेंट के अलग-अलग मिनिस्टर्स होते हैं। जैसे अभी हमें पता था कि डॉक्टर हर्षवर्धन जो हैं वो भी हमारे हेल्थ मिनिस्टर थे, लेकिन अभी वो चेंज हो गए हैं क्योंकि नई कैबिनेट का विस्तार हुआ है। कैबिनेट का मतलब अभी दोबारा से नए मंत्री बने हैं, नए मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ है। अब ये बात आपके समझ में आई गई कि जिसकी हाफ से ज़्यादा सीट होती है उसी का पीएम होता है, और जिसके पास हाफ से कम में सबसे ज़्यादा सीट होती है वो अपोजिशन होती है, अपोजिशन पार्टी, और उसमें से किसी एक को हेड चुन लिया जाता है, यानी वो अपोजिशन का हेड हो जाता है। अब अगर हम हाउस की बात करें तो नेशनल गवर्नमेंट में भी दो हाउस होते हैं, एक अपर हाउस और एक lower house. Upper house Lok Sabha और lower house Rajya Sabha. Upper house जो लोकसभा है, लोकसभा के जो मेंबर्स हैं वो टोटल 543 हैं और राज्यसभा के टोटल मेंबर्स होते हैं 245, जिसमें से 12 मेंबर्स को नॉमिनेट करते हैं प्रेसिडेंट।
ट्वेल्व मेंबर्स प्रेसिडेंट इसलिए नॉमिनेट करते, जैसे हमारे देश में कई फेमस लोग, पर्सनैलिटीज़ हैं, जैसे सचिन तेंदुलकर राज्यसभा के सांसद हैं तो वो फेमस पर्सनैलिटी हैं। तो कुछ फेमस पर्सनैलिटी जिन्होंने देश का नाम रोशन किया हो तो उनको राज्यसभा का टिकट दे दिया जाता है। और वो कौन नॉमिनेट करते हैं? वो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं। और बाकी के जो मेंबर्स होते हैं राज्यसभा के, उनको चूज़ करते हैं हमारे लेजिस्लेटिव मेंबर, यानी कि जो हमारे राज्य के मेंबर्स होते हैं वो सेलेक्ट करके भेजते हैं। अब आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि लोकसभा का इलेक्शन हर पाँच साल में होता है, राज्यसभा का हर छः साल में होता है। तो जो लोकसभा का पाँच साल में इलेक्शन होता है, उस इलेक्शन के में हम लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव चूज़ करते हैं, यानी कि हम लोग अपने सांसद चूज़ करते हैं एवरी फाइव ईयर। और राज्यसभा में जो हमारे लेजिस्लेटिव मेंबर्स होते हैं वो चूज़ करते हैं, यानी कि वो इलेक्शन आम इलेक्शन नहीं होता कि हम लोग वोट डालने के लिए जाएं। आपको पता है हमारे देश में यूनिवर्स एडल्ट फ्रेंचाइज है। यूनिवर्स एडल्ट फ्रेंचाइज का मतलब है कि अट्ठारह साल से जितने भी ज़्यादा की उम्र के लोग हैं वो वोट डालने के लिए जाते हैं, अपना MP चुनते हैं और MLA चुनते हैं। अब ये तो आपको समझ में आ गया होगा, जो MP होता है वो हमारा रिप्रेजेंटेटिव है, हमारी बात को किसके आगे रखता है? नेशनल गवर्नमेंट के आगे रखता है। उसके बाद आता है Federalism सिस्टम में जो दूसरी पावर है वो है state government. State government में जो हेड होता है वो होता है सीएम, यानी कि हमारा चीफ मिनिस्टर। और जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो होते हैं MLA. MLA यानी कि मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, यानी कि विधायक। विधायक इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो विधानसभा के मेंबर हैं, इसलिए उन्हें विधायक कहा जाता है। और ये जो इलेक्शन होता है राज्य का वो विधानसभा का होता है, और जो नेशनल होता है वो मैंने आपको बता दिया वो लोकसभा का होता है, यानी कि पार्लियामेंट्री इलेक्शन होता है। ये विधानसभा का यानी कि आपका मेम लेजिस्लेटिव असेंबली का आपका इलेक्शन होता है। ये मेंबर जो होते हैं वो लेजिस्लेटिव असेंबली के होते हैं। उसके बाद यहाँ पे भी सेम वही है, जिसकी मेजॉरिटी होती है उसी की गवर्नमेंट आती है। जैसे कि आप हमारे यूपी में four hundred total three four hundred three seats हैं, तो जिसकी टू हंड्रेड प्लस सीट होंगी, यानी कि two hundred two plus seat होंगी, उसी की यूपी में गवर्नमेंट होगी। जैसे भी बीजेपी की गवर्नमेंट है, इससे पहले समाजवादी की थी। तो कैबिनेट मिनिस्टर्स जो चूज़ करते हैं वो या तो पार्टी चूज़ करती है या सीएम चूज़ करता है, ठीक है। उसके बाद एक इसके अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे भी वही सेम है, Majority party का सीएम बनता है और minority party अपोजिशन में जाती है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है फोर्थ पॉइंट, यानी कि governor. State government, स्टेट में, राज्यों में एक governor अपॉइंट किया जाता है जो सीएम को शपथ दिलाता है, और सीएम को जो शपथ दिलाता है वो governor है। और governor को जो अपॉइंट करते हैं वो हमारे देश के प्रेसिडेंट करते हैं और Majority party के मेंबर करते हैं। governor बना करके सरकार उनको हर राज्य में भेजती है। वो सरकार governor बना करके इसलिए भेजती है ताकि राज्य में हर सीएम, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि जिसकी नेशनल गवर्नमेंट हो, जिसकी नेशनल गवर्नमेंट हो जिस पार्टी की, उसी की राज्य में भी गवर्नमेंट हो। जैसे दिल्ली में आम आदमी है, अब नेशनल लेवल पर बीजेपी है और उसी तरीके से बंगाल में टीएमसी है और अगर देखा जाए तो देश में बीजेपी है। तो राज्यों में जो सीएम है वो सही तरीके से वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो सब चीज़ें, या जो नेशनल पॉलिसीज़ हैं वो स्टेट में लागू हो रही हैं या नहीं हो रही हैं, या नेशनल लेवल पे जो ऑर्डर पास हुए हैं वो स्टेट लेवल पे वर्क हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं। अगर नहीं हो रहे हैं तो governor का काम होता है सीएम को सजेस्ट करना। ये नहीं हो सकता कि भाई अगर governor अपॉइंट किया गया है, सीएम के लेवल पर ही बैठा हुआ है, तो सीएम को तो नेशनल गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया सिर्फ ये देखने के लिए कि नेशनल पॉलिसी लागू हो रही है, नेशनल पॉलिसी चल रही है नहीं चल रही है। मेन पावर सीएम की होती है, बस वो तो अपना पॉलिसीज़ देखने के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, ठीक है। और हर स्टेट में governor अपॉइंट करता है। कौन अपॉइंट करता है? वो अपॉइंट करती है हमारी नेशनल गवर्नमेंट। अब हमारे तीन पार्ट हो गए, नेशनल यूनियन गवर्नमेंट यानी नेशनल, state government यानी कि राज्य गवर्नमेंट। अब आ जाती है हमारी लोकल गवर्नमेंट, ये हमारा थर्ड टीयर है, क्योंकि पावर शेयरिंग है तो लोकल लेवल पे भी होता है। लोकल लेवल में जो हेड होता है वो होता है मेयर। मेयर का इलेक्शन भी हर फाइव ईयर में होता है। मेयर के लिए हम लोग अलग वोट डालते हैं और हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो होते हैं हमारे पार्षद, जिनको हम वार्ड मेंबर कहते हैं। जैसे आपकी गली मोहल्ले में कोई परेशानी है, सड़क टूटी टूट रही है गली की, या पानी की व्यवस्था सही नहीं है, लाइट की व्यवस्था सही नहीं है, तो कौन बताएगा? हमारे पास तो इतना टाइम नहीं है। तो मेयर को हवा, मेयर को ये पता नहीं चल रहा कि कौन से एरिया में क्या हो रहा है, तो वो वार्ड मेंबर बताता है। वार्ड मेंबर का काम है हमारी परेशानियों को म्यूनसिपल, म्यूनसिपैलिटी या म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, इन दोनों जगह के जो हेड है यानी कि मेयर है, उनको जा कर के बताना। म्यूनसिपैलिटी जो होती है वो कहलाती है नगर पालिका, जो टाउन्स में होती है यानी कि कस्बों में होती है, और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन यानी कि नगर निगम जो कि सिटी में होता है। जैसे अगर आप डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो आपके यहाँ पे नगर निगम होगा या नगर परिषद होगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है, क्योंकि हमारे यहाँ पावर शेयरिंग है, हर किसी के पास एक अपनी अलग पावर है। जैसे नेशनल गवर्नमेंट है उसकी एक अलग अपनी पावर है, अलग कैबिनेट है, अलग मिनिस्टर्स हैं। फिर state government की एक अलग पावर है, उसके अलग मेंबर हैं, अलग मिनिस्टर्स हैं, और उसके साथ साथ लोकल लेवल पर एक अलग पावर है। अब एक चीज़ और आ जाती है state government में, जिस तरीके से अब आपने सोच रहे होंगे कि सर आपने बताया कि नेशनल लेवल पर अपर हाउस और लोअर हाउस दोनों होते हैं, तो क्या स्टेट लेवल पर भी होते हैं? हाँ, सही कहा आपने, स्टेट लेवल पर भी दोनों हाउस होते हैं, अपर हाउस और लोअर हाउस। जैसे जिसको हम जब हम MLA चूज़ करते हैं यानी कि member of legislative assembly choose करते हैं, चूज़ होकर के कहाँ जाते हैं? यानी कि लेजिस्लेटिव असेंबली में जाते हैं। वो लेजिस्लेटिव असेंबली में जाएंगे चूज़ होने के बाद। लेकिन एक होती है लेजिस्लेटिव काउंसिल, तो लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर होते हैं होते हैं एमएलसी। कई बार आपने वर्ड सुना होगा एमएलसी। जो एमएलसी बनते हैं वो state government के जो मेंबर्स होते हैं सभी state government के, वो चूज़ करके अपने में से मेंबर, कुछ मेंबर्स को वो एमएलसी बना करके, यानी कि मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल में भेजते हैं। और इसका इलेक्शन भी सिक्स ईयर का होता है, यानी कि दोनों जगह पर ही दो हाउस होते हैं, अपर हाउस और लोअर हाउस। अब ये अपर हाउस लोअर हाउस का सिस्टम क्यों बनाया गया? अपर हाउस लोअर हाउस का सिस्टम इसलिए बनाया गया क्योंकि नेशनल गवर्नमेंट में जो मेजॉरिटी है उसी की गवर्नमेंट है, यानी कि पार्लियामेंट में लोकसभा में जिसकी मेजॉरिटी उसकी गवर्नमेंट। तो जाहिर सी बात है जो उनका मन करेगा वो वही कानून बनाएंगे, वही कानून पास करेंगे। तो उस कानून को रोका कैसे जाएगा? उस कानून को दूसरी जगह चैलेंज किया जाता है, वो किया जाता है राज्यसभा, क्योंकि राज्यसभा में जो मेंबर होते हैं वो हर इक्वल होते हैं, वहाँ पे कोई मेजॉरिटी माइनॉरिटी नहीं होती। तो वहाँ पे आराम से हम लोग कानून अगर कोई गलत है तो उसको रोक सकते हैं, ठीक है। और अगर फिर भी हमें लगता है कि वो लॉ हमारा गलत पास हुआ है या वो कानून पार्लियामेंट में सही नहीं बना है, तो वो फिर सुप्रीम कोर्ट में उसे चैलेंज किया जा सकता है। क्योंकि मैंने बताया हमारे देश में फेडरल सिस्टम है, Federalism है, यानी कि पावर शेयरिंग है, national government, state government, local government, और उसके बाद फिर आती है हमारी जुडिशरी, यानी कि पहले हम केस करते हैं लोअर कोर्ट में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, फिर हाई कोर्ट में, फिर सुप्रीम कोर्ट में। तो यहाँ पर भी एक step by step power sharing हुई हुई है। तो हम लोग अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का जो फैसला है वो सही नहीं आया तो स्टेट कोर्ट में हम चैलेंज कर सकते हैं, यानी हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट का सही नहीं लगा तो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर, सुप्रीम कोर्ट का भी सही नहीं लगा तो प्रेसिडेंट के पास जा सकता है। पूरा एक स्टेप बाय स्टेप सिस्टम है। सेम यहाँ पर भी यही है कि अगर सरकार की कोई पॉलिसी अच्छी नहीं लगती है तो हम कोर्ट में जा कर के खड़े हो सकते हैं, और अगर सरकार की पॉलिसी को अपोजिशन पसंद नहीं करता है तो उसे राज्यसभा में चैलेंज कर सकता है। ऐसे ही स्टेट में भी है, अगर स्टेट की सरकार की कोई पॉलिसी अगर पसंद नहीं आ रही है तो उसे लेजिस्लेटिव काउंसिल में, यानी कि जहाँ पे एमएलसीज होते हैं वहाँ पे उसे चैलेंज किया जा सकता है और उस लॉ को रोका जा सकता है। इस तरीके से हमारे देश में, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि हर किसी के पास एक अपनी इंडिविजुअल पावर है, जिस वजह से हमारे देश को क्या कहा जाता है, हमारा देश यूनिटी ऑन डाइवर्सिटी, यानी कि अनेकता में एकता है हमारे देश में। और इतने सारे लोग होने के बाद भी हम सब लोग इक्वल हैं। वो इक्वल इस वजह से हैं क्योंकि हमारे देश का जो Constitution है उसके पहला ही है राइट टू इक्वालिटी, पहला ही उसका पॉइंट है राइट टू इक्वालिटी, यानी कि हर किसी के पास सेम अधिकार है। तो गवर्नमेंट सिस्टम में भी सबकी पावर को शेयर किया गया है ताकि कोई भी अपनी पावर का मिसयूज़ ना कर सके। सो आई होप आपको मेरी वीडियो में समझ में आ गया होगा पार्लियामेंट्री सिस्टम होता क्या है। अगर आपको इससे रिलेटेड और कोई वीडियो पूछनी है या अगर आप चाहते हैं, आपको किसी चीज़ में कन्फ्यूज़न है, किसी भी चीज़ में कोई परेशानी है और आप चाहते हैं कि उस टॉपिक पे भी मैं आपके लिए वीडियो बनाऊं, तो आप मुझे सजेस्ट कीजिए कमेंट बॉक्स में जा कर के, मैं आपके लिए एक नए टॉपिक पर एक नई वीडियो बना करके लाऊंगा। तब तक के लिए बाय बाय। आपको लास्ट में फिर कहता हूँ, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Bye bye.